नमस्कार किसान भाइयों, आपका संजीव ऑल इन वन में स्वागत है। किसान भाइयों, आज का हमारा टॉपिक है कि अगर हमारी फसल 50 से या 70 दिन की हो जाए और बाली निकलनी स्टार्ट हो जाए, जिस तरीक़ा से इसमें निकलनी, ये देख सकते हो, अगर बाली आपकी इस तरह निकल निकलने लग जाए तो क्या करें जिससे कि हमारे यार पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा हो। किसान भाइयों, ये देख सकते हो, ये मेरा खेत है पाँच बीघे का, इसमें बालियाँ निकलनी स्टार्ट हो चुकी हैं। बहुत से किसान भाई का जो बाली का जो उस टाइम पे ग्रोथ करती हैं वो रुक जाती है, पीलापन भी आने लग जाता है और कल्ले की संख्या बिल्कुल ही बंद हो जाती है, केवल एक पेड़ पे एक ही बाली निकलती है। तो क्या करें जिससे कि हमारी पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े। किसान भाइयों किसान भाइयों आपको केवल दो स्प्रे करनी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा स्प्रे या ज़्यादा कुछ लगाओगे खाद तो वो नुकसान भी दे जाएगी और पीलापन भी ज़्यादा छोड़ेगी। इसलिए क्या करें, पहला आपको अगर आप खाद लगाना चाहते हैं या केवल स्प्रे करना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं सागरिका जेड प्लस। आप सागरिका खाद में मिक्स करके भी बिखेर सकते हैं और आप स्प्रे भी कर सकते हैं। आप स्प्रे में ले सकते हैं सागरिका, इस एक बोतल आती है, आधी किलो की भी आती है और एक किलो की भी आती है। किसान भाइयों, आप सागरिका का स्प्रे कर दें खेत में, या फिर आप सागरिका जेड प्लस का आप पाउडर आता है, दानेदार वाला फॉर्म में भी आता है, तो आप इसे अपने खेत में बिखेर दें। इससे जो आपकी पैदावार है वो दुगनी तिगनी हो जाएगी और जो आपकी बालियां हैं वो बहुत बढ़िया और आराम से ग्रोथ कर पाएंगी और पीलापन भी ख़त्म हो जाएगा। दूसरा है हमारा N P K zero zero बावन चौंतीस। इसमें आपका फास्फोरस और आपका पोटास मिलता है, जिसमें पोटास की चौंतीस परसेंट मात्रा होती है। पोटास हमारे गेहूं की फसल के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, बहुत ज़्यादा। जो पोटास होता है वो हमारे खेत में जो बाली निकलती हैं, जो बाली उनके जो दाने होते हैं उन्हें मोटा करता है किसान भाइयों। और जब मोटा होगा, जब दाने जब मोटे होंगे तो इनमें वजन भी बढ़ेगा और वजन बढ़ेगा तो आपकी पैदावार भी ज़्यादा होएगी और आपको ये भी फ़ायदा भी होगा। इसलिए आप जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं। वो आप आराम से एन पी के जो जीरो बावन चौंतीस आता है, आप इसे घोलकर टंकी में पूरे खेत में स्प्रे कर दें, या फिर आप यूरिया के साथ इसे मिलाकर एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं। जीरो बावन चौंतीस से रिजल्ट बहुत जल्दी दिखेगा आपको। आप इन दो कामन करें सबसे बढ़िया। बाकी आप कोई स्प्रे के चक्कर में नहीं पड़ें किसान भाइयों। सागरिका ले लें या फिर एन पी के ले लें। आप इन आप हो सके तो आप इन दोनों ने मिक्स भी करके अपने खाद के साथ, यूरिया के साथ बिखेर दें खेत में। पाँच छः दिन में आपकी जो पैदावार है, जो आपका पीलापन है, वो अलग दिखने लग जाएगा, पीलापन जड़ से ख़त्म हो जाएगा। जो आपकी बाली हैं वो भी खिलखिलाए बहुत बढ़िया आएंगी ऊपर को और कल्ले भी बहुत फूटेंगे। कल्ले किसान भाइयों, अगर कल्ले ज़्यादा फूटेंगे तो फ़ायदा भी आपको होगा, उत्पादन भी आपको ज़्यादा मिलेगा। इसलिए आप सागरिका या npk 05234 का स्प्रे कर सकते हैं किसान भाइयों। किसान भाइयों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को दबाएं। धन्यवाद किसान भाइयों।